Dosto aajke video me hum aapko batane bale hain कि कोई भी fan की motor है, या तो हमारा सीलिंग fan हुआ या coolar motor हुई या ये farata fan की motor है, इसमें अगर आपकी एक winding है वो open दिखा रही है, तब आप इसको कैसे सही कर सकते हैं अगर आपकी winding open है, तो वो हम आपको इस वीडियो में प्रैक्टिकली सही करके बताएंगे, वो भी घर पर आप सही कर सकते हैं। तो देखिए ये जो motor है इसमें जब हम सप्लाई दे रहे हैं तो ये स्टार्ट नहीं हो रही है, इसकी एक winding है वो open दिखा रही है। तो winding को चेक कैसे करते हैं वो हम आपको बताते हैं। तो ये हमारा एक सीरीज़ बोर्ड है और सीरीज़ बोर्ड से आप winding को आसानी से चेक कर सकते हैं अपने घर पर। तो देखिए आपको ये सीरीज़ बोर्ड को ऑन कर लेना होगा, ये हमारा लैंप है वो ऑन हो गया है। और इसके बाद आप ये दोनों वायर को ऐसे टच करेंगे तो यहाँ पर बल्ब ग्लो होगा, तो आप इसको इस प्रकार से चेक कर सकते हैं। और इसके बाद आपको जो winding वाले वायर हैं उन पर इसको टच करना होगा, इन वायर्स को जो सीरीज़ लैंप की वायर हैं उसको टच करना होगा। तो देखिए ये winding है वो सही दिखा रही है, लेकिन ये हमारी जो दूसरी winding है वो open दिखा रही है। तो open होने के कारण क्या होगा, अगर आप दुकान वाले के पास लेके जाएंगे motor को तो वो इस प्रकार से टेस्ट करेगा आपके सामने और कह देगा आपकी एक winding जल चुकी है और इसको दोबारा बाइंड करना पड़ेगा, इसके लिए इतना चार्ज लगेगा। तो आप उसको उतना चार्ज दे देते हैं और motor उसके पास छोड़ देते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपको सबसे पहले अपने घर पर ही motor को सही से टेस्ट करना है कि winding ख़राब हुई है या नहीं हुई है। अगर winding ख़राब नहीं हुई है तो क्या फॉल्ट है, ये सब चीज़ें हम आपको इसमें प्रैक्टिकली बताने वाले हैं। अगर आप वीडियो को कंप्लीट देखेंगे तो आपको सारी जानकारी मिल जाएगी कि आपको इसको कैसे टेस्ट करना है, कैसे आप इसको सही कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो स्क्रू लगे हुए हैं इनको आपको खोल लेना होगा और खोलने के बाद इसके जो motor के कवर हैं वो दोनों साइड के कवर को आपको निकाल लेना होगा। तो देखिए इस प्रकार से खोल के और ये जो कवर है ये आप निकाल देंगे तो यहाँ पर ये रोटर भी बाहर आ गया है, तो इसको अलग रख देंगे आप और इसका जो दूसरे साइड का कवर है उसको भी खोल लेंगे। और इसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिए कोई भी winding है वो यहाँ पर जली नज़र नहीं आ रही है, winding बिल्कुल फ्रेश है। फिर भी क्या जो हमारी winding है वो open क्यों दिखा रही है, तो वो हम आप आगे भी देखेंगे कि क्या क्या इसमें फॉल्ट हो सकते हैं और हम इसको कैसे टेस्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको ये देख लेना होगा कि बाहर से कोई भी वायर है, हमारा जो winding का वायर है वो कहीं पर कोई वायर टूटा तो नहीं है। तो आपको जो motor है उसको सभी साइड से अच्छे से देखना होगा कि कहीं पर भी कोई वायर हमारा open तो नहीं हो गया, निकल तो नहीं गया है। तो इस प्रकार से अगर आपको कुछ भी नज़र नहीं आए, बिल्कुल सही है, फ्रेश winding है, तो इसके बाद आपको क्या करना होगा, ये वायर हैं इनको कोशिश करना है इसको आसानी से खोलें। तो आपको इसको इतने अच्छे से निकालना होगा, इतने सही से निकालना होगा जिससे कि आपका जो winding का वायर है वो बिल्कुल भी नहीं टूटे, कोई winding का वायर है वो ख़राब ना हो, डैमेज ना हो। तो इसलिए आपको बहुत ही आसानी से इसको निकाल लेना होगा। ये जो वायर है देखिए हमने इस वायर को इस प्रकार से निकाल लिया है, तीनों वायर को अलग कर लिया है।
और इसके बाद आप दोबारा इसको टेस्ट करके देखेंगे तो ये वाइंडिंग सही है और ये वाली वाइंडिंग है वो ख़राब है। तो सबसे पहले आपको यही वाला वायर को यहाँ पर जहाँ पर जो हमारा बाइंडिंग का वायर होता है कॉपर का पतला वाला, उसको यहाँ से जहाँ पर ये कनेक्ट किया जाता है इस वायर को, वहाँ से ये काट लेना होगा, निकाल लेना होगा। तो इस प्रकार से जब आप निकाल लेंगे और इसके बाद ये जो बाइंडिंग वाला वायर होता है उस पर इंसुलेशन होता है, तो उस इंसुलेशन को आपको चाकू की सहायता से बिल्कुल क्लीन कर लेना होगा, साफ़ कर लेना होगा। और उसके बाद आप एक बार और सीरीज़ बोर्ड से चेक करेंगे तो देखिए यहाँ पर फिर से ये जो बाइंडिंग है वो ओपन दिखा रही है, ख़राब दिखा रही है। तो अब आपको क्या करना होगा, ये जो दो वायर हैं इनको भी आपको निकाल लेना होगा इस प्रकार से। देखिए ये जो वायर हैं इनको भी आसानी से अलग कर लेना होगा। तो इसके बाद ये हमारा ब्लैक वाला वायर है, ये बाइंडिंग सही थी, लेकिन हमारा ये बाइंडिंग को अभी देख लेंगे। तो इस प्रकार से आप इसको निकालेंगे, बहुत ही आसानी से आपको निकाल लेना होगा, जिससे आपका कोई भी वायर है वो डैमेज ना हो बाइंडिंग का। तो देखिए इस प्रकार से हमने यहाँ पर निकाल लिया है। ये हमारा कॉमन वायर है, ये वाला जो है वो कॉमन वायर है, जिसमें हमारे दोनों वायर हैं, दोनों बाइंडिंग के वायर हैं वो शॉर्ट हो रहे हैं यहाँ पर। तो देखिए इसको हमने निकाला तो ये आसानी से निकल गया। इसका मतलब है ये जो बाइंडिंग है, बाइंडिंग वाले वायर हैं यहाँ से गड़बड़ हो गए हैं। तो देखिए यहाँ पर जब आप देखेंगे तो उसमें कार्बन बहुत था, जो वायर है उसमें कार्बन आ गया था। तो शायद हो सकता है हमारी जो motor है यहीं से ख़राब हो। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, ये जो दोनों वायर हैं इसके इंसुलेशन को साफ़ कर लेना होगा, क्लीन कर लेना होगा। और उसके बाद अब दोनों वायर को एक साथ ऐसे कनेक्ट कर देना होगा, मोड़ देना होगा। और इसके बाद आप दोबारा इस बाइंडिंग को टेस्ट करेंगे। तो देखिए हमने सीरीज़ बोर्ड को ऑन किया और आप देखेंगे यहाँ पर ये बाइंडिंग सही दिखा रहा है अब। और इसके बाद आप दूसरी बाइंडिंग को जब देखेंगे तो ये बाइंडिंग प्रॉपर सही है। हमारी बाइंडिंग यहाँ पर ये ही फॉल्ट था। और अगर आप इसको लेके दुकान वाले के पास जाते तो वो इसी प्रकार से सही कर देता और ये वायर चेंज कर देता, लेकिन आपसे पूरी बाइंडिंग के पैसे ले लेता, क्योंकि आप तो कभी खोल के देखते नहीं और आपको वायर वहाँ पर बाहर की साइड नए वायर दिखते तो आप सोचते कि हाँ ये बाइंडिंग चेंज हुई है, रिप्लेस की हुई है। तो आपको ऐसी गलती नहीं करनी है, आपको सबसे पहले घर पर टेस्ट करना है। तो देखिए यहाँ पर ये जो वायर है वो पूरी तरह से ख़राब हो गए हैं, इसकी जो स्लिप थी वो भी ख़राब हो गई है, हीट हो गई है पूरी। तो आपको क्या करना है, आपको मार्केट से दूसरी स्लिप लेके आनी है और उस स्लिप में इस वायर को कनेक्ट कर देना होगा और पतला वाला वायर जो कॉपर का वायर लेके आए आप उसको इस प्रकार से लगाना होगा। तो अभी क्या है, हमारे पास स्लिप नहीं है, तो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे इस motor को कैसे बंद करना है, कैसे आपको ये वायर हैं वो लगाना होगा। देखिए ये भी वायर ख़राब हो गए हैं तो ये वायर भी आपको रिप्लेस करना होगा और स्लिप भी लगानी होगी।
तो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको स्लिप भी लगा के बताएंगे और वायर को भी लगा के दिखाएंगे और साथ में आपको motor को ऑन करा के दिखाएंगे, चालू करा के दिखाएंगे कैसे motor रन होती है, कितने अच्छे से हमारी जो motor है वो सही हो गई है। कुछ भी आपका पैसा नहीं लगने वाला है। तो आपके बहुत सारे इसमें पैसे बचे हुए हैं, तो आपको घर पर हमेशा ऐसे ही इसको चेक करना।